इंडिया अपनी कैपेसिटी बहुत बढ़ा रहा है। That's a serious challenge for Pakistan.
Rajnath Singh ji ने ये अनाउंस करा है सबके सामने कि भारत का तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर हम उसको गो अहेड दे रहे हैं।
इसलिए आज भारत ने एक बड़ा फैसला लेते हुए अनाउंसमेंट किया है कि अब हम अपने तीसरे एयरक्राफ्ट कैरियर को बहुत जल्द Indian Navy में शामिल करने वाले हैं।
और आपको चाइना को काउंटर करना है। You need better technology, you need a larger aircraft carrier.
India is all set to have a third aircraft carrier.
India की जो नेवी है, they are investing too much, वो बहुत ज़्यादा पैसा लगा रहे हैं।
और शामिल करने के बाद भी हम यहाँ नहीं रुकेंगे, बल्कि अपने डिफेंस में एक दो तीन नहीं बल्कि छह छह एयरक्राफ्ट कैरियर शामिल करने जा रहे हैं।
और जब आप कैरियर ग्रुप को देखेंगे चलते हुए ना, it's a sight to behold, it's a sight to behold. आंखें फटी की फटी रह जाती हैं क्या this is true power. ये आ रही है Indian Navy.
चाइना के माल के कोई जो मिलिट्री इक्विपमेंट है उसकी कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। ये मतलब चल गया चल गया, ना चलिया तो ਤੁਹਾਡਾ।
और ये इंडिजिनस यानी कि भाई मेक इन इंडिया और मेड इन इंडिया की भाई जो कैंपेन है उसी को लेकर वो आगे चल रहे हैं।
तो भारत को टू फ्रंट वॉर लड़ना पड़ेगा किसी ना किसी दिन। अगर भारत और चाइना की सीधी झड़प हो जाती है, पाकिस्तान इन्वॉल्व होगा, क्योंकि पाकिस्तान जो है क्लाइंट स्टेट है। पाकिस्तान को तो जी हुजूर करना है, उसको सलूट मारना है चाइना को, उसने पैसे। दोस्तों एयरक्राफ्ट कैरियर जो होता है ना, इससे बेहतरीन, इससे बड़ा हथियार होता नहीं है, ना आर्मी के पास, ना नेवी के पास, ना एयरफोर्स। ये जिसके पास है, आई मीन ट्राई सर्विसेज, किसी का भी देख लीजिए, aircraft carrier is the ultimate guarantor of a nation's will. जब पावर प्रोजेक्शन करना पड़ता है ना समुद्रों में, when you have to project power, that is the time you use an aircraft carrier. और बहुत कम देश हैं दुनिया में जिनके पास एयरक्राफ्ट कैरियर है, उसमें से भारत एक है। और भारत के पास तो 1971 में भी था एयरक्राफ्ट कैरियर, जब हमारे एयरक्राफ्ट कैरियर ने ईस्ट पाकिस्तान में पूरा ब्लॉकेड करके रखा था वहां पे, और उसके डेक से फाइटर जेट्स टेक ऑफ करते थे, they would bomb East Pakistan and come back. तो ये पावर होता है कि एयरक्राफ्ट कैरियर का। अब Rajnath सिंह जी ने ये अनाउंस करा है सबके सामने कि भारत का तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर हम उसको गो अहेड दे रहे हैं। तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर यानी कि आईएनएस विशाल, उसका नाम होगा आईएनएस विशाल।
इंडिया अपनी कैपेसिटी बहुत बढ़ा रहा है। That's a serious challenge for Pakistan. अब देखें ना, इंडिया तकरीबन 175 वॉरशिप वो कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम 2035 तक 170 से 175 शिप्स बना लेंगे। अभी तक मौजूद उनके पास कोई सतासठ के करीब 67 शिप्स हैं जो हैं वो अंडर कंस्ट्रक्शन है, सॉरी, और उनमें से वो कहते हैं 65 जो हैं वो इंडिया के जो शिप यार्ड्स पे मौजूद हैं। सो इट मीन्स कि दे आर वर्किंग इंडिजिनसली, वो जो आत्मनिर्भर भारत है उसके ऊपर वो ज़्यादा फोकस कर रहे हैं।
और वो कहते हैं कि जो इंडियन ओशन रीजन है ਸਾਡਾ है। That's what Indians are telling the world. That's why that's why the Americans and that's why everyone else, the French are coming there. बल्कि अभी मैं देख रहा था कि जो फ्रेंच जो सॉरी श्रीलंकन प्रेसिडेंट हैं वो कॉप 28 में जो फ्रेंच प्रेसिडेंट मैक्रोन से मिले तो उन्होंने उनको कहा कि जो जो फ्रेंच इन्वॉल्वमेंट है इंडियन ओशन रीजन में बढ़नी चाहिए। ठीक है जी, इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के ज़रिए वो कहते हैं बढ़नी चाहिए। इट मीन्स कि everyone is asking the great powers to come in the region, particularly in that area.
कहने की बात यह है कि अगर चाइना बना रहा है अस्सी हजार टन का, अगर चाइना बना रहा है अस्सी हजार टन का और आपको चाइना को काउंटर करना है, you need better technology, you need a larger aircraft carrier दोस्तों। और कई लोग इसमें स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी में इससे डिसएग्री करते हैं, कई लोग डिसएग्री करते हैं, कह रहे हैं नहीं यार हमारी जरूरत नहीं है, it's a sitting duck. No, it's not a sitting duck. ये सब अफवाहें फैलाई गई हैं कि एयरक्राफ्ट कैरियर को आप डुबा सकते हैं, इतना बड़ा है, it presents such a aircraft carrier कभी अकेले थोड़ा ना जाता है कि कंपनी बाग में टहलने चला गया aircraft carrier. It's a carrier group, it's a whole bloody carrier group यार। जब एयरक्राफ्ट कैरियर जाता है उसका सबमरीन्स हैं, डिस्ट्रॉयर्स हैं, फ्रिगेट्स हैं, ऊपर हेलीकॉप्टर हैं, ड्रोन्स उड़ रहे हैं, एयरक्राफ्ट का मतलब दुनिया भर का तामझाम चलता है उसके साथ। और आपने कितनी स्टोरीज ऐसी सुनी है कि एयरक्राफ्ट कैरियर को डुबा दिया? नहीं, आपने कितनी ऐसी स्टोरी सुनी है जो लोग कहते हैं, मैं उनसे पूछ रहा हूं कि जो कहते हैं कि साहब एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं होना चाहिए भारत के पास, is too big a target. How many aircraft carriers have you seen destroyed यार? It's very very difficult. मैं ये नहीं कह रहा इंपॉसिबल है, मैं कह रहा हूं बहुत मुश्किल है यार एक एयरक्राफ्ट कैरियर को बर्बाद करना। It is so well protected, उसके खुद के मिसाइल सिस्टम्स, उसके खुद के डिफेंसिव सिस्टम्स, उसके अलावा layer upon layer of security, ship, submarines, पानी के नीचे प्रोटेक्शन है, पानी पर प्रोटेक्शन है, हवा में प्रोटेक्शन है, मतलब इट्स थ्री डायमेंशनल। वो इस तरीके से चलता पूरा कैरियर ग्रुप। और जब आप कैरियर ग्रुप को देखेंगे चलते हुए ना, it's a sight to behold, it's a sight to behold. आंखें फटी की फटी रह जाती हैं क्या दिस इज ट्रू पावर। ये आ रही है Indian Navy, ठीक है, this is the Indian Navy which is coming in front of you. ये हो जाता है फिर मामला। क्या हमें एयरक्राफ्ट कैरियर चाहिए? बिल्कुल हमें कई एयरक्राफ्ट कैरियर चाहिए दोस्तों, लेकिन मेरा यह मानना है, मैं तो इन्फेंट्री वाला हूं देखो, लेकिन मेरा यह मानना है, थोड़ा बहुत जो मुझे समझ है, सीनियर नेवल ऑफिसर से भी बात करी है और जो पढ़ा है मैंने इसके बारे में, I feel India needs an aircraft carrier that is 100,000 ton displacement, nuclear powered, China से बड़ा, चाइना से बेहतरीन, जेराल्ड फोर्ड क्लास का, जैसे अमेरिकन बनाते हैं ना न्यूपोर्ट न्यूज में, वो वाला एयरक्राफ्ट कैरियर चाहिए भारत को। मैं तो कह रहा हूं तीन तीन और चाहिए। हाँ बहुत महंगा है वो, करीब पंद्रह अरब का है, लेकिन यार ये पंद्रह अरब आपको एक दिन में थोड़ा देने हैं उसको, उसको बनने में दस बारह साल लगते हैं, पंद्रह साल लगते हैं बनने में।
उसको बनने में बहुत टाइम लगता है। एंड नोबडी इज सेइंग कि आप पहले दिन पंद्रह अरब का चेक काट के दे दो, कि तो उसके उसके पेमेंट्स होते हैं, आप फ्रीक्वेंटली पे करते हैं, आप फ्रीक्वेंटली पे करिए। पर आपको ये देखिए, बात यह ना कि कॉस्ट बचाने के चक्कर में बहुत मुश्किल हो जाएगी हम लोगों को, क्योंकि चाइना जो है, China spending money on defence and we are also spending. हमने भी बहुत डिफेंस का बजट बढ़ाया है पहले से। लेकिन अगर टू फ्रंट वॉर हमें लड़ना है दोस्तों, मैं मैं इस चीज का बहुत बड़ा सपोर्टर हूं, अगर हमें टू फ्रंट वॉर लड़ना है और हमें जीतना है साइमल्टेनियसली, क्योंकि चाइना देखिए, चाइना बड़ा चालू है इस मामले में, खुद की नेवी तो बढ़ा रहा है वो वो पाकिस्तान को भी दे रहा है कि तुम वहां से तंग करना, हम यहां से तंग करेंगे। तो भारत को टू फ्रंट वॉर लड़ना पड़ेगा किसी ना किसी दिन। अगर भारत और चाइना की सीधी झड़प हो जाती है, पाकिस्तान इन्वॉल्व होगा, क्योंकि पाकिस्तान जो है क्लाइंट स्टेट है। पाकिस्तान को तो जी हुजूर करना है, उसको सलूट मारना है चाइना को, उसने पैसे पकड़ रखे हैं। और पाकिस्तान के पास कुल मिला के एक चीज है, तो उसकी फौज है। उसके अलावा Pakistan has got nothing. That whole country is a waste of time, the whole country is a waste of time. उसकी फौज भी ऐसी कोई खास नहीं है, लेकिन हां उसकी फौज टेररिज्म फैला सकती है, नाक में दम कर सकती है, क्योंकि उसने टेररिस्ट पाल रखे। ये सब पाकिस्तानी फौज कर सकती है। अब मैं आपको एक और चीज बताना चाहता हूं, ठीक है, अब आप समझिए, अगर आपको इन दोनों को टैकल करना है तो आपके पास कई एयरक्राफ्ट कैरियर होने चाहिए और ये डीजल इलेक्ट्रिक वाले नहीं चलेंगे। आपको न्यूक्लियर पावर एयरक्राफ्ट कैरियर चाहिए Indian Navy के लिए, बड़े वाले। You need 100,000 ton displacement. और उन एयरक्राफ्ट कैरियर्स के ऊपर से चाहे आपके फिर एफ थर्टी फाइव उड़े या आपके राफेल उड़े, वो आपका मतलब, दैट्स योर विश, वो जैसा आपको मतलब ठीक लगे, लेकिन हमें वो पंच चाहिए ही चाहिए दोस्तों, वी रिक्वायर दैट पंच। अब दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा कि किस तरीके से अमेरिका और चाइना, जिनके बीच में काफी झड़प अभी चल रही है हर चीज पे, जियोपॉलिटिकल और मिलिट्री भी एक दूसरे को आंखें दिखा रही है।